नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं फ्लाइट से रिलेटेड। जी हाँ साथियों, कोविड टेस्ट से रिलेटेड कितने बंदे इंडिया पहुंचे, इंडिया से कितने लोग अब तक बाहर पहुंच चुके हैं, पूरी डिटेल से हम बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें। आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी मैं डालने वाला हूं कोविड टेस्ट से रिलेटेड, क्योंकि दुबई यूएई सरकार ने कुछ इंडिया में जो टेस्ट लैब है उनको बैन कर दिया है। तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि कहीं आप अगर वहाँ से आप टेस्ट करवा लेते हो और पता लगे कि आप वो एयरपोर्ट पे लीगल नहीं है, ऑनलाइन शो नहीं कर रहा है, तो भाई आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। आपका टेस्ट का पैसा जाएगा, आपकी टिकट का पैसा जाएगा, तो बड़ा नुकसान हो सकता है। वीडियो पूरा देखते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। बता दूं, इंडियन एक्सप्रेस ने अपना बयान जारी करते हुए बताया कि दुबई में अभी इंडिया के लिए जो लोग आ रहे हैं उनको एम्बेसी में रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता नहीं है। ये लेटेस्ट न्यूज़ बता दूं, तेरह अक्टूबर का दिया है। क्यों दिया है भाई, मुझे समझ में नहीं आया। ये सिस्टम तो एक डेढ़ महीने पहले ही हट चुका है, लेकिन ये पता नहीं अभी बयान दे रहे हैं कि अभी रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है इंडियन एम्बेसी में जाके, लोगों का टाइम बर्बाद हो रहा था। ये तो मैट्रिक खत्म हो गया, ये तो कोई आदमी सोचता ही नहीं इसके बारे में, लेकिन पता नहीं क्यों ऐसा बयान दे देते हैं। एयर यूएई सरकार ने एयर इंडिया एक्सप्रेस पे बैन लगा दिया था पंद्रह दिन के लिए, क्योंकि एक आदमी, दो आदमी शायद कोरोना पॉजिटिव पहुंच गए थे दुबई एयरपोर्ट पे, तो उनको देखते हुए पंद्रह दिन के लिए बैन लगाया। उसके बाद में चार पीसीआर टेस्ट लैब ऐसी थी जिस पे यूएई सरकार ने बैन लगा दिया कि भाई दुबई सिविल अथॉरिटी ने यह बताया कि भाई इंडिया की जो चार लैब है उनको अमान्य घोषित कर दें, यानी उनको ब्लैकलिस्ट कर दें, उनसे अगर आप मेडिकल टेस्ट करवा के लाते हो तो हम मान्य नहीं करेंगे। नाम बता देता हूँ, गौर से देख लीजिए, नाम लिख लीजिए। अगर यहाँ से आप मेडिकल टेस्ट करवा लेते हो तो वो मान्य नहीं होगा, आपका पैसा, आपका टिकट वगैरह सब खराब हो जाएगा। दो दिल्ली की लैब हैं, बता दूं इसमें एक केरल है, एक जयपुर का नाम शामिल है। दुबई ने एयर एशिया एक्सप्रेस को कहा कि ये चारों लैब के आरटीपीसीआर कोरोना रिपोर्ट के साथ किसी भी पैसेंजर को ट्रेवल करने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। मना किए गए इन लैब्स की लिस्ट में जयपुर की सूर्यम लैब, नोट कर लें, जयपुर की सूर्यम लैब है, केरला के कई शहरों में मौजूद माइक्रो हेल्थ लैब दो नंबर है, दिल्ली का private lab doctor Bhasin path labs limited, Delhi का ही Nobel diagnostic diagnostic centre lab शामिल है। यानी ये चार लैब हैं, इनको अगर आप करवा लेते हो तो भाई आपका पैसा खराब जाएगा, ये तय बात है, इनसे कोई आपका भला नहीं होने वाला, तो ध्यान रखें। आगे बता दूं साथियों, अब तक इंडिया वंदे भारत मिशन के तहत लगभग टू मिलियन लोग ए, मतलब आ चुके हैं। लगभग अगर बात करें तो सत्रह लाख लोग इंडिया में आ चुके हैं। जी हाँ साथियों, विदेशों में फंसे हुए लोग सत्रह लाख हैं, लगभग तीन लाख लोग दुबई, जी हाँ तीन लाख लोग इंडिया से विदेशों में जा चुके हैं, चाहे वो दुबई आ रहे हैं चाहे वो और कंट्री आ रहे हैं, तीन लाख लोग आने वाले हैं, तीन लाख लोग इंडिया से बाहर के देशों में जाने वाले हैं, सत्रह लाख लोग आने वाले हैं। तो ये रिकॉर्ड इंडियन एविएशन अथॉरिटी ने दिया है। बता दें, सरकार ने छह मई से लेकर अब तक दूसरे देशों में फंसे 20 लाख भारतीयों को वापस ला चुकी है। Civil aviation aviation minister Hardeep Singh Puri ने बताया, वंदे भारत मिशन के तहत स्पेशल इंटरनेशनल फ्लाइट परिचालन किया जा रहा है। इसके जरिए अब तक सत्रह लाख ग्यारह हजार एक सौ अट्ठाईस प्रवासी भारतीयों को, नागरिकों को भारत वापस लाया जा चुका है। वहीं वंदे भारत मिशन के तहत दो लाख सत्तावन हजार पाँच सौ छत्तीस भारतीय नागरिक विदेश गए हैं, देश से बाहर गए हुए हैं। जी हाँ, बस ये जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करनी थी साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।